बूर्णिंग दोस्तो हरे किष्णा कैसो आप सब लोग आई हो बढ़िया होंगे हम लोग भी एकदम मस्त और आज तो पूरा काम अगरा सब कुछ निप्टा लिया है और आज तो मेरी छुट्टी भी थी और घर पई थी मैं भी और दीदी ने भी अपना नहाथ होके कपड़ सब कुछ दो लिया है आज तो धूब भी लगी है बहुत देज आज कल थोड़ी सी धूब लगी रही है मतलब से सुरकंडा का थकान भी मिट किया है आज तो आप लोगों ने हमारा सुरकंडा वाला ब्लॉग तो देखी लिया होगा हमने आज ही अपलोड कर रहा है उसको ज जल्दी से जाओ और डेखो मज़ा आएगा तो मैं बैठी थी तो मैं देख रही थी किना कि पने सारे फ़ोन है भापरे और मैं यहाँ पे ब्लॉग देख रही हूँ और यह है ताओ जी का फॉन यह है मेरा फॉन और मेरा सबसे पुराना फॉन है जो की मेरी भेंड ने दिया था मुझे जब में 2020 में गाउं गई थी तो मेरा फॉन टूड़ गया था तो मुझे यह वाला फॉन दिला दे या उसने तो यह भी टूड़ गया है यह है आई फॉन और यह दीदी का पुराना फॉन यह मेरा पुराना फॉन और यह मेरा न्यू वाला फॉन मेरा न्यू फॉन है जो मुझे दीदी ने 2022 में बढ़ने गिफ्ट किया था और यह है लेफट और यह है ताओ जी का फॉन आपको दीद और ये, ये तो पता नी मुझी, और ये भी पता नी, ये भी नी पता और ये हम जो लाएते धहरागं से वो गमले और ये दीदी, नहा के बैठे हैं साइसे, और ये जैकी जैकी, जैकी लाएते, खाना दीदी, दिन की सबजी के लिए ये क्या बोलते इसका न, हम तो और ही काट रहे हैं और ये हैं हमारे जीजाजी, ही ही तो जीजाजी भी बुट्टे हो गए दीदी अभी जवान है, और मैं जा रही हूं प्याज लेने, प्याज इकाट न, मत्ता माटर, क्या माटर तब ले प्याज लेने, वो भी बहुत दूर है खेत में, तो उन्हीं को खाड के लाँगा आस तो दीदी ने इसमें डाले हैं प्याज पर खतम होने वाले हैं गाईज और साम की टाइम पर खाना वगेरा हमने सब कुछ खा लिया था और दीदी ने बोला चलो घूमने चलते हैं थोड़ी घर पर क्या करना है अभी बोर भी हो रहे थे गरमी भी लग रही थी घर पर तो दीदी ने मुझे आज दिखाया एक न्यू गाउ मस्ट वाव यार कितना अच्छा लग रहा यहां पर और यहां पर ऐसा लग रहा यार मस्ट सा ऐसा गाउवाला फिल और इतनी सफाई है कि क्या ही बताओं वाव यार एकदम क्लीन और अगल वगल से हरा हरा सा और यहां पर बहुत सारे खिट वगेरा है और तब तक दीदी के आख में चल गए कीड़ा दीदी बोड़ी अरे रोशने मेरे हाँ के ख।र कीड़ा चल गया हटा दे फिर हमने उस कीड़े को हटाया फिर आगे बढ़े फिर हमें दिखा पार के वहाँ पे गाई भी थी और वहाँ पे गाई को देखे मज़ा आया और गाउं को देखे ऐसा लग रहा था मस्त और गाई वाओ यार क्या मस्त चल रही थी और यहाँ पे बच्चे खेल दे थे और फिर हम आगे गए फिर आगे हमें बहुत सारे पेड़ भी दिखे अगल बगल से फिर यहां से हम आगे फिर से मैन वाली रोड तो दोस्तों यहां पे रात के बच गए दस तो हमारा खाना वगेरा सब कुछ हो गया है तो आज तो है चांदनी रात और हमारे जैकी ने भी ख बस हाँ जो भी है तो यह था हमारा आज का ब्लॉक अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगए हो तो हमारी वीडियो को लाइक करना शेयर करना कमेंट करना और जादा से जादा सब तक पहुंचाना और अपने जितने भी एकांटे सब में शेयर कर देना और ऐसी हमारी व ब्लॉक लाएंगे कल फिर धमरकाओगा बाब बाइग अरे किशना दोस्तों मिलते हम आपको अपनी नई वीडियो के साथ कर रादे रादे गुद नाइट बाब बाइग